सत श्री अकाल, नमस्कार, आदाब। मैं हूं आपके साथ मनप्रीत खुल्लर, टीम AMMIT KAPOOR की तरफ से आप सबका स्वागत है। आप सबका thank you so very much कि आप वीडियोस को भी बहुत प्यार देते हैं, ऐसे प्यार देते रहिए हमारी वीडियोस को। सो आज एक और नए टॉपिक के साथ हम आपके सामने हाजिर हो चुके हैं, रूबरू कराएंगे आज अमित जी से आपको एक बार फिर से नए टॉपिक के साथ। आज का हमारा जो मेन टॉपिक रहेगा जिस पे हम बातचीत करेंगे वो रहेगा FOREIGN SETTLEMENTS का। FOREIGN SETTLEMENTS में बहुत सारे हमें डेडलॉक्स भी आते हैं जब हम सेट होने के लिए बाहर जाते हैं, कैसे पीआर मिलती है, कैसे नहीं मिलती, बाहर जाके कितना स्ट्रगल करना पड़ता है, किन लोगों को पीआर मिल जाती है, चार चार साल भी हो जाते हैं पीआर नहीं भी मिलती, क्या एफर्ट्स रहते हैं, क्या उनको स्ट्रगल करना पड़ता है, कौन से प्लैनेट्स इसमें हेल्प करते हैं, इन सबको लेके आज डिटेल में बातचीत करेंगे। हमारे साथ AMMIT KAPOOR जी मौजूद हैं। सो बहुत बहुत स्वागत है अमित जी आपका।
जी नमस्कार मनप्रीत जी, नमस्कार।
जी। सो अमित जी, जैसे कि मैं पहले बता ही चुकी हूँ उनको कि, अ, FOREIGN SETTLEMENTS को लेके आज हम आपके साथ बातचीत करने लगे हैं। सो बताइए कि कौन से प्लैनेट्स इन सब में, अ, हेल्पफुल रहते हैं और कौन से प्लैनेट्स हॉरोस्कोप में होते हैं कि जिनसे लोग बाहर जाके सेट हो जाते हैं, पीआर मिल जाती है, और किन लोगों को पीआर नहीं मिलती, इन सब की आप डिटेल एक बार दीजिए।
जी मनप्रीत जी, सबसे पहले तो मैं ये बताऊंगा कि आपके बर्थ चार्ट में क्या प्लैनेट्स की पोजीशन होनी चाहिए कि आपको ईजिली पीआर मिल जाए।
जी। जी।
बहुत सारे लोग स्ट्रगल करते हैं, किसी का वीज़ा नहीं मिलता, किसी के पास पैसा नहीं होता पीआर लेने के लिए, कोई सफ़र कर रहा है, कोई मेंटली टेंशन में चले जाता है, कोई डिप्रेशन में चले जाता है।
जी।
People are trying to settle in foreign land, कोई अमेरिका जाना चाहता है, कोई ऑस्ट्रेलिया जाना चाहता है, कोई कनाडा सेटल होना चाहता है, but they are fail to get results. तो आज मैं आपको बताने जा रहा हूं, अगर आपके बर्थ चार्ट में ऐसे योग हैं, ऐसा कॉम्बिनेशन है, तभी आप पीआर के लिए अप्लाई करें, नहीं तो ना करें, क्योंकि आपके द्वारा कहीं ये ना हो कि आप एक गलत डिसीजन ले लें और आपकी ज़िंदगी 20 साल पीछे चली जाए। और ये भी हो सकता है कि अगर आपके हॉरोस्कोप में पीआर के योग हैं और आप एक सही डिसीजन लेते हो तो आपकी ज़िंदगी 20 साल आगे चली जाएगी।
हम्म।
तो आज मैं आपको ये बताने जा रहा हूँ कि अगर आपके फर्स्ट हाउस का लॉर्ड, सबसे पहले हम बात शुरू करेंगे फर्स्ट हाउस लॉर्ड से। अगर आपके फर्स्ट हाउस का लॉर्ड नाइन्थ हाउस में, आपके एट्थ हाउस में, आपके ट्वेल्थ हाउस में जाकर बैठ गया है तो definitely you will settle in foreign land. अगर आपकी, आपको पीआर मिलेगी, आपको ग्रीन कार्ड मिलेगा, आपको फॉरेन में इजीली सेटलमेंट आपकी हो जाएगी विद your small efforts. अगर आपके बर्थ चार्ट में लगन का लॉर्ड नाइन्थ हाउस, एट्थ हाउस और ट्वेल्थ हाउस में प्लेस्ड है तो। अगर आपके फोर्थ हाउस का लॉर्ड भी नाइन्थ हाउस में या ट्वेल्थ हाउस में चला गया, या लगन लॉर्ड और एट्थ लॉर्ड का कॉम्बिनेशन बन गया, लगन लॉर्ड और नाइन्थ लॉर्ड का कॉम्बिनेशन बन गया नाइन्थ हाउस में, फर्स्ट हाउस में, ट्वेल्थ हाउस में, एट्थ हाउस में, या फर्स्ट लॉर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड का कॉम्बिनेशन बन गया, या इनका कंजक्शन हो गया, या फर्स्ट लॉर्ड और ट्वेल्थ लॉर्ड का म्यूचुअल एक्सचेंज हो गया, यानी कि पहले घर का मालिक बारहवें घर में, बारहवें घर का मालिक पहले घर में, आप हंड्रेड परसेंट विदेश जाएँगे।
क्या बात है।
विदेश जाना देखें मुश्किल नहीं है, लेकिन पहले आप अपने बर्थ चार्ट को एनालाइज करवाएँ अपने नियरेस्ट एस्ट्रोलॉजर से कि क्या वाकई आपके हॉरोस्कोप में विदेश सेटलमेंट के इजी योग हैं। उसके बाद आप फॉरेन को लेकर अप्लाई करें। ऐसा ना हो कि आप अपना हार्डवर्क किया हुआ सेविंग्स भी विदेश पे लगा दें और आपका काम भी ना बने, आपका पैसा भी ख़राब हो जाए या कोई आपको चीट कर दे या आप जा ना सको और आप हर्ट हो जाओ, मेंटली स्ट्रेस में चले जाओ, डिप्रेशन में चले जाओ। तो ज़िंदगी का एक बहुत अहम डिसीजन है। बहुत सारे लोग फ़ोन कॉल करते हैं, अपॉइंटमेंट्स लेते हैं और उनका क्वेश्चन ये होता है कि मैं पिछले तीन साल से, पाँच साल से, चार साल से रेगुलर एफर्ट्स कर रहा हूँ फॉरेन जाने के लिए, मैं जा नहीं पा रहा। अगर आपके ऊपर राहु की महादशा है, राहु आपके ट्वेल्थ हाउस में, राहु आपके नाइन्थ हाउस में, राहु आपके सेवन्थ हाउस में, राहु आपके एट्थ हाउस में, you will definitely settle in foreign land. Manpreet ji, अगर बर्थ चार्ट में चंद्रमा राहु या चंद्रमा केतु की युति हो जाए ट्वेल्थ हाउस में, नाइन्थ हाउस में, तो भी ऐसे लोग फॉरेन जाते हैं।
ओके।
फोर्थ हाउस का लॉर्ड अगर ट्वेल्थ में जाकर बैठ गया, ट्वेल्थ का फोर्थ आकर बैठ गया, तो भी लोग फॉरेन जाते हैं।
ओके।
डिपेंड करता है आपके नेटल चार्ट में प्लैनेट्स की क्या कॉम्बिनेशन है। कुछ लोग ऐसे होते हैं जो घूम फिर के वापस आ जाते हैं।
एग्जैक्टली, मैं यही पूछने लगी थी कि ऐसे कौन से प्लैनेट्स हैं।
जी जी, कुछ लोगों के हॉरोस्कोप में योग होते हैं कि उन्होंने घूम फिर के वापस आ जाना है।
हम्म।
उनके पास SETTLEMENT के लिए या रास्ता नहीं मिलता या कुछ लक नहीं साथ देता, वो जाते हैं यूरोप गए, ऑस्ट्रेलिया गए, महीना रहे, वर्क टूरिस्ट वीज़ा लेकर गए, घूमे फिरे, इंटरटेनमेंट किया, वापस आ गए। लेकिन पीआर एक बहुत बड़ी बात है, आपको पीआर मिलेगी या नहीं मिलेगी, कितने एफर्ट्स आपको करने पड़ेंगे, क्या वो एफर्ट्स आपके फ्रूटफुल रिजल्ट्स आपको देंगे या नहीं देंगे, क्या किसी की सपोर्ट आपको मिलेगी वहाँ पे सेटल होने के लिए, ये सब आपका बर्थ चार्ट बताएगा।
जी।
तो मनप्रीत जी, सबसे पहले मैं अपने दोस्तों को ये बताना चाहूँगा, फॉरेन जाना बड़ी बात नहीं है, वहाँ जाके सेटल होना बड़ी बात है। बड़े ऐसे लोगों को मैं जानता हूँ जो फॉरेन चले गए, उनको पीआर भी मिल गया, किसी कारण उनकी SETTLEMENT नहीं हो सकी और वो वापस इंडिया आ गए पैसा खराब करके। और बड़े ऐसे लोग भी मैं जानता हूँ जो जाना ही नहीं चाहते थे, किस्मत उनको ऑटोमेटिकली फॉरेन ले गई, उनका वीज़ा मिल गया और चले गए, स्टडी वीज़ा मिल गया, वहीं पे सेटल हो गए, स्टडी करते रहे, बाद में वहीं पे शादी हो गई, वहीं पे घर बस गया और सेटल हो गए लाइफ में। कहने का मतलब मेरा ये है, you need to know which type of first house lord placement, this type of ninth house lord. ये भी हो सकता है नाइन्थ हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ में जाकर बैठ जाए, ट्वेल्थ का नाइन्थ आकर बैठ जाए तो भी FOREIGN SETTLEMENT है। नाइन्थ और फोर्थ का कॉम्बिनेशन बन जाए तो भी आपकी FOREIGN SETTLEMENT है। FOREIGN SETTLEMENT को देखने के लिए first house, fourth house, eighth house, ninth house और ट्वेल्थ हाउस का बहुत बड़ा रोल है। अगर इन हाउसेस के लॉर्ड्स का कोई म्यूचुअल एक्सचेंज हो रहा है, you will definitely settle in foreign land.
तो डिफरेंस क्या रहता है इन प्लैनेट्स का जो जाते ही बाहर सेट हो जाते हैं और कई घूम फिर के जैसे आपने बताया कि वापस आ जाते हैं?
मैंने आपको बताया ना, अगर आपके लगन का लॉर्ड एट्थ, नाइन्थ, ट्वेल्थ में है तो आप इजीली फॉरेन में सेटल हो जाओगे।
हम्म। ओके। हम्म।
अगर आपका लगन का लॉर्ड एट्थ, नाइन्थ, ट्वेल्थ में नहीं है तो आप फॉरेन सेटल ईजिली नहीं हो सकते। यहाँ ये हो सकता है कि लगन लॉर्ड एट्थ, नाइन्थ, ट्वेल्थ में नहीं है, लेकिन आपका फोर्थ हाउस का लॉर्ड ट्वेल्थ हाउस में जाकर बैठ गया और आपके ऊपर उसकी दशा लग गई, तो आपको ईजिली पीआर मिल जाएगी, कोई रोक ही नहीं सकता आपकी पीआर को।
ओके, तो अ, ये कैसे पता चलता है कि कौन से प्लेनेट से ऐसे पता चलता है कि बंदा बंदे को वर्क वीज़ा मिलेगा, कौन सा काम करेगा बाहर जाके, कैसे SETTLEMENT होएगी, ये सब कैसे पता चलता है?
जी, आपका क्वेश्चन बहुत अच्छा है।
जी।
कैसे पता लगता है? अगर आपके ट्वेल्थ हाउस का कोई कॉम्बिनेशन टेंथ हाउस के साथ बन रहा है या ट्वेल्थ हाउस के लॉर्ड का टेंथ हाउस के लॉर्ड के साथ कंजक्शन हो गया, अब सपोज करें आपका एरीस असेंडेंस है, ट्वेल्थ हाउस का लॉर्ड आपका बना जुपिटर, टेंथ हाउस का लॉर्ड बना सैटर्न, सैटर्न और जुपिटर का आपके बर्थ चार्ट में कंजक्शन है, आस्पेक्ट का रिलेशन बन रहा है, टेंथ हाउस में बन रहा है, ट्वेल्थ में, तो आपके जो सोर्स ऑफ अर्निंग है वो फॉरेन से होंगे।
हम्म। हम्म।
आपकी जो आमदन है, इनकम है, वो विदेश से होगी। क्यों? क्योंकि आपके गुरु और शनि यानी ट्वेल्थ लॉर्ड और tenth lord, twelfth lord Aries ascendance में, अ, जुपिटर हो गया, अ, टेंथ लॉर्ड सैटर्न हो गया, इन दोनों का कंजक्शन हो गया, you will definitely earn lot of money from foreign land. तो ये हॉरोस्कोप के प्लैनेट्स बताते हैं कि हॉरोस्कोप कैसा है मनप्रीत जी, कि क्या इस पर्सन को WORK PERMIT मिलेगा, पीआर मिलेगी, या ये बंदा घूम फिर के ब-, अपने विदेश, विदेश में जाएगा, घूमेगा फिरेगा, महीना रहेगा, वापस आ जाएगा। ये डिपेंड करता है बर्थ चार्ट में प्लैनेट्स की पोजीशन पे।
हम्म।
तो बिना हॉरोस्कोप को एनालाइज करवाएँ बिल्कुल भी गलत डिसीजन कोई ना लें जिससे आपको या आपकी फैमिली को पछताना पड़े। अगर आपके ऊपर राहु की महादशा है, केतु की महादशा है, वो ट्वेल्थ हाउस में है, नाइन्थ हाउस में है, सेवन्थ में है, एट्थ में है, तो आपको ईजिली बाहर आप एफर्ट्स करने के बाद, स्ट्रगल करने के बाद आपको पीआर मिल जाएगी। लेकिन साथ में लगन लॉर्ड कहाँ पर है, नाइन्थ हाउस का लॉर्ड कहाँ पर है, you need to know everything.
तो अमित जी, आपने आज फिर हमें बताया ये FOREIGN SETTLEMENTS को लेके लोगों को जो हमेशा, अ, बाहर जाके एफर्ट्स करने पड़ते हैं, कहीं वापस आ जाते हैं, सेट नहीं हो पाते, इसको लेके भी अमित जी ने डिटेल में हमें आज इसकी जो भी प्रॉब्लम्स रहती हैं उसके सोल्यूशंस बताए हैं।
जी जी
सो इसकी कोई खास रेमेडीज़ वगैरह तो नहीं रहती जैसे आपने बताया?
रेमेडी, रेमेडी मनप्रीत जी डिपेंड करता है आपके बर्थ चार्ट में प्लैनेट्स की क्या पोजीशन है।
ओके,
अगर ज़रूरत है तो रेमेडीज़ हैं, अगर ज़रूरत नहीं है तो रेमेडीज़ नहीं है।
ऑल राइट। सो अमित जी, बहुत बहुत धन्यवाद आपका, खास तौर पे आप हमारे साथ जुड़े आज फिर।
Thank you, thank you,
सो, ये थे हमारे साथ अमित जी, जिन्होंने डिटेल में एक बार फिर से आपको बता दिया है कि को, कौन से लोग जो है बाहर सेट होते हैं जाके, कौन से लोग नहीं हो सकते, और अपना जो है बर्थ चार्ट एक बार चेक करवा के ज़रूर अपना जो स्टेप उठाएं आप। सो, और भी टॉपिक्स के साथ मैं दोबारा आपके सामने हाजिर होंगी, तब तक के लिए मुझे दीजिए इजाज़त, धन्यवाद।
नमस्कार। Hello ladies and gentlemen.